आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारे पास एक क्वेश्चन दिया रखा है। इसमें बोला गया critical angle of refraction जो है फॉर फ्रॉम मीडियम वन से टू एयर जो है वो theta_1 है एंड that from medium to से जो एयर में है वो theta_2 है। ठीक है, तो बोला गया है कि मीडियम टू अगर डेंसर है और मीडियम मतलब वन से, तो बोला गया है critical angle जो होगा refraction फ्रॉम मीडियम टू से वन के लिए वो क्या होगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए तीन कंडीशन दी गई है हमारे पास। पहले बार एक, दो और हमने तीन कंडीशन ली। हम लोग क्या करते हैं, ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे पहले वाले कंडीशन में क्या बोला है कि जो refraction हो रहा है वो कहाँ से कहाँ हो रहा है, मीडियम वन से एयर में हो रहा है। ठीक है, एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन होता है। सिमिलरली म्यू टू से फिर से एयर में हो रहा है और तीसरे में क्या हो रहा है, म्यू टू से म्यू वन की तरफ हो रहा है, क्योंकि म्यू टू डेंसर दे रखा है। तो देखिए critical angle क्या होता है, ऐसा इंसिडेंस एंगल जहाँ उस, उसके बाद उस एंगल पे क्या होनी चाहिए, जो लाइट रे होनी चाहिए वो ग्रेज करनी चाहिए। ग्रेज मतलब कि ये सरफेस के पैरेलल जानी चाहिए। ठीक है, तो इस एंगल पे जो ये क्रिटिकल इंसिडेंट एंगल होता है उसको critical angle कहते हैं। तो यहाँ पे ये कितना हो जाता है, 90 डिग्री। ठीक है, सिमिलरली यहाँ पे भी critical angle होगा जिसके लिए ये हमारे पास दे रखा है theta_1। सिमिलरली इसके लिए जो critical angle है वो कितना दे रखा है, theta_2 दे रखा है। ठीक है, यहाँ से आया ऐसे और फिर यहाँ से ऐसे, that means यहाँ पे जो एंगल दे रखा है वो कितना दे रखा है, theta_2। सिमिलरली इसके लिए जो पूछा गया critical angle कितना होगा। ठीक है, तो सपोज करो ये हमारे पास लाइट रे आई इसके लिए और ये यहाँ से ऐसे जा रही है, तो इसके लिए जो हमें निकालना है that is हम अज्यूम कर लेते हैं जो critical angle अल्फा जो हमें फाइंड करना है। ठीक है, तो हम तीनों में क्या करते हैं, स्नेल्स लॉ अप्लाई करते हैं। तो इसमें जो आप स्नेल्स लॉ अप्लाई करोगे तो यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, mu one sine theta one equals to mu into sine ninety. ठीक है, तो sine theta one equals to क्या मिल जाएगा आपके पास, वन बाई म्यू वन मिल जाएगा। और यहाँ से आपको जो म्यू वन इक्वल्स टू मिल जाएगा वन अपॉन साइन थीटा मिल जाएगा। ठीक है, या साइन theta_1 हो जाएगा, सॉरी थीटा नहीं। सिमिलरली जब आप इस पे अप्लाई करोगे स्नेल्स लॉ दूसरे वाले के लिए, इसके लिए क्या हो जाएगा, mu two sine theta two equals to one into sine ninety करोगे तो फिर से वन हो जाएगा। और यहाँ से जो आपको म्यू टू मिल जाएगा वो क्या मिल जाएगा, one upon sine theta two मिल जाएगा। ठीक है, तो पूछा गया इसके लिए जो अल्फा की वैल्यू होगी जब टू से वन में जा रही होगी तो क्या होगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, हम स्नेल्स लॉ अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे जब आप स्नेल्स लॉ अप्लाई करोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखिए mu two into sine alpha equals to mu one into sine ninety हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि ये एंगल तो नाइन्टी ही होगी ना।
अब यहाँ पे आगे चलते हैं तो साइन अल्फ़ा की वैल्यू आपको फाइंड करनी है, तो ये आ जाएगा mu one upon mu two, ठीक है। तो म्यू वन की वैल्यू हमने कितनी फाइंड कर रखी, one by sine theta one, और इसकी one by sine theta two. तो यहाँ जब वैल्यू पुट करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, sine theta two upon sine theta one आ जाएगा, ठीक है। आपको फाइंड क्या करना है, अल्फा की वैल्यू फाइंड करनी है। तो अल्फा इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, sine inverse sine theta two divide by sine theta one आ जाएगा, और यही हमें फाइंड करना था, और ये हमारा करेक्ट आंसर भी हो जाएगा। देखिए ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा है, sine inverse sine theta two upon sine theta one, option number one ही मैच कर रहा है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी और ये सॉल्यूशन भी आपका क्लियर हो गया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।